पॉलिटिक्स और Stock Market ये दोनों साथ चलते हैं इलेक्शन ईयर में, ठीक है। 2009 की बात है जब ये बातें चल रही थी कि Sonia Gandhi prime minister candidate हैं और मोस्ट लाइकली बनेंगी, तो मार्केट गिरता था। बट जैसे ही अनाउंसमेंट हुआ कि मनमोहन सिंह जो फाइनेंस मिनिस्टर थे उस वक्त, वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, मार्केट ने अपर सर्किट मारा, एक नहीं दो। तो अगर कोई ऐसा बोलता है कि ट्रेडिंग की बात करो यार, पॉलिटिक्स छोड़ो ना यार, पॉलिटिक्स में क्या रखा है, तो या तो वो बंदा ट्रेडिंग करता ही नहीं है, या फिर उसका एक्सपीरियंस बहुत कम है, या फिर उसका दिल दुखा है, है ना। क्योंकि मैं जो काम कर रहा हूँ उससे अंधभक्तों का बहुत गहराई से दिल दुख रहा है ना। <laughs> तो जैसे नेताजी बिजी हैं सबकी आवाज़ बंद कराने में, सबको साइलेंस करने में कि आंटी पुलिस बुला लेगी, हाँ। <laughs> और जेल में जा रहे हैं अपोजिशन लीडर्स, टीवी मीडिया कुछ बोलता नहीं है, जो भी है आवाज़ दबाई दी जाती हैं। तो वैसे ही भक्त लोग भी ट्राई कर रहे हैं कि भाई वाइस Trader ट्रेडिंग तक रहो ना यार, कहाँ पॉलिटिक्स में लगे हो। यही शायद जब स्टेट इलेक्शंस होते थे ना, या अभी स्टेट इलेक्शंस आएंगे तो बोलेंगे बताओ ना यार कौन सा कॉल खरीदूं, कौन सा पुट खरीदूं, अरे इलेक्शन आने वाला है। तो पॉलिटिक्स <laughs> अचानक से दिल दिख रहा होगा, मैं समझ सकता हूँ, कोई बात नहीं। लेकिन जो लोग नए हो या एक्सपीरियंस कम है, मैं बता दूँ पॉलिटिक्स और मार्केट्स डायरेक्टली कोरिलेटेड है प्री इलेक्शन ईयर है ना, मतलब 2024 में इलेक्शन है, 2023 में हर एक चीज़ पॉलिटिकली जैसे जैसे चेंज होगी वैसे वैसे मार्केट रिएक्ट करेगा। अदानी इज़ वन एग्जांपल जो इसके भी अभी असली कलर निकल के आने हैं, ठीक है। तो बिल्कुल पॉलिटिक्स से अगर नहीं अवेयर हो, नहीं इंटरेस्ट है, तो भैया ट्रेडिंग थोड़ा देख के संभल करना और अपनी नॉलेज पॉलिटिक्स की, जियो पॉलिटिक्स की, ग्लोबल पॉलिटिक्स की, इसराइल में क्या चल रहा है, करंट अफेयर्स की बढ़ा लो, है ना। एक Trader की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, उसको साइंस का भी नॉलेज होना चाहिए, उसको पॉलिटिक्स का भी नॉलेज होना चाहिए, उसको इकोनॉमिक्स का भी नॉलेज होना चाहिए, मेडिसिन्स का भी नॉलेज होना चाहिए, वायरस का भी नॉलेज, सब मतलब होना चाहिए, क्योंकि कौन सी चीज़ जो कुछ भी मार्केट में इम्पैक्ट डाले उसका नॉलेज होना चाहिए, है ना। तो जो लोग ऐसा बोल रहे हैं कि भाई ट्रेडिंग अलग मार्केट अलग, ऐसा नहीं होता है ना, बचकानी बातें मत करो, ठीक है। जो दिल दुख रहा है उसका अपने इलाज करेंगे, क्या क्या करना है ना, कोई सी वैक्सीन अपन ट्राई करेंगे। बट एनीवेज, ये वीडियो मैं बड़े भारी मन से बना रहा हूँ। एक न्यूज़ जो EPFO, employee provident fund organisation ने खुद बोला है और पब्लिकली अभी तक आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि 1 जनवरी 2023 से इन्होंने बहुत सारे लोगों के पेंशन्स बंद कर दिए हैं, है ना। ठीक है, पेंशन्स इन्होंने बंद कर दी हैं। उसके रीजंस एग्जैक्टली बताए नहीं, बट साथ में ये खबर आ रही है कि अदानी के स्टॉक्स में उन्होंने इन्वेस्ट किए और अभी भी कर रहे हैं, करते जा रहे हैं। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद भी करते जा रहे हैं और उन्होंने सरकार को एक प्रपोजल भेजा है गवर्नमेंट को कि भाई आप रिटायरमेंट की एज 60 की जगह 61, 62 या 65 कर दो, सो that हमको रिटायरमेंट फंड, पेंशन फंड <clears throat> ना देना पड़े या उसको थोड़ा टाल सकें। ऐसी बुरी हालत है। अब आप मुझे ये बताओ कि पेंशन फंड किसको मिलता है? हमारे फादर को, है ना, या ग्रैंडफादर को, जिन लोगों ने ज़िंदगी भर नौकरी की है, उनका पैसा कटा है, वो मिलता है। ठीक है, अगर वो बंद हो जाए तो क्या आपको गुस्सा नहीं आएगा, खून नहीं खोलेगा? टीवी मीडिया चैनल्स में ये बता ही नहीं रहे कि आर्मी के लोग, है ना, जो रिटायर्ड आर्मी पर्सन है, उनको वो under O R O P one rank one pension scheme के आ, हिसाब से उनको पेंशन दे ही नहीं रहे हैं और चार पाँच साल से मामला लटका है, है ना, या ज़्यादा ही टाइम हो गया होगा। और चार लाख जो हमारे आर्मी मैन थे वो स्वर्गवास भी हो गया उनका, उनको पेंशन नहीं मिली, है ना, ओ आर ओ पी के हिसाब से। तो वो मामला फिर आर्मी ने भी सुप्रीम कोर्ट में लेके गए कि भाई गलत हो रहा है, लेकिन टीवी मीडिया चैनल्स में नहीं आ रहा, तो आर्मी की पेंशन्स खतरे में है। लेकिन अब जो आपके घर में आपके पिताजी हैं, दादाजी हैं, उनकी पेंशन ईपीएफओ खुद बोल रहा है कि हम बंद करने वाले हैं या इवन रिकवरी भी करने वाले हैं ना। एक वीपीएफ होता है, वॉलेंटरली प्रोविडेंट फंड, है ना, जिसमें इंसान एक मिनिमम अमाउंट होता है, इतना कटता है, लेकिन अपनी स्वेच्छा से ज़्यादा भी कटवा सकता है, twenty percent of salary voluntary provident fund में, सो that retire होने के बाद ज़्यादा पैसा मिले। वो एक ऑप्शनल होता है। तो अब उसमें ये भी बोल रहा है ईपीएफओ के जो आपका वॉलेंट्री प्रोविडेंट फंड था, जो एक्स्ट्रा पैसा आपने कटवाया था वो एक ऑप्शनल था, वो कोई कमिटमेंट नहीं था, तो अब हम वो भी नहीं देंगे। मतलब आपने बीस, बीस, बीस परसेंट कटवाए होंगे, लेकिन अब आपको नॉर्मल पेंशन मिलेगी, वो पैसा आपका गया। ठीक है, गया तो ठीक है। ईपीएफओ ये भी बोल रहा है कि हम उसकी रिकवरी करेंगे, जो अभी तक आपको हम ज़्यादा दे रहे थे उसकी भी रिकवरी करेंगे। आपके घर में आपके पापा की पेंशन ना आए या आपके दादाजी की पेंशन ना आए, मुझे बताओ आप कहाँ जाओगे? पुलिस के पास जाओगे तो ऐसे डंडे पड़ेंगे कि मोदी <laughs> मोदी के अगेंस्ट बोल रहा है, औकात तो देख ले तू अपनी, हैं, ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल रहा है, औकात तो देख। कोर्ट केस करोगे गायब हो जाओगे, बड़े बड़े नेता जेल जा रहे हैं, तुम कौन हो, हाँ? तब समझ में आएगा कि आज ये स्थिति हो गई है कि मैंने दस साल अपने ज़िंदगी के मोदी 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 में खपाए, लैपटॉप पे, मोबाइल पे, और साला आज मेरी। इसलिए बोलता हूँ डेमोक्रेसी ही सब कुछ है। डेमोक्रेसी है तो तुम हो, डेमोक्रेसी है तो तुम्हारी फैमिली है। ठीक है। दिक्कत यह है कि सरकार ने इतना बढ़िया एक झुंझुना चिपकाया है धर्म का, रिलीजन का, कि पब्लिक वो झुंझुने में इतनी मस्त है कि बाप का पेंशन ना है, बाप का रिटायरमेंट फंड ना चलेगा, झुंझुना बजा रहे हैं। देखो यार, हम वोट करते हैं या गवर्नमेंट को चुनते हैं तो किस लिए चुनते हैं? हमारा एक लिविंग स्टैंडर्ड होता है, हम चाहते हैं उससे अच्छा आप हमें कुछ दो, है ना। यहाँ क्या हो रहा है कि जहाँ है वो अच्छा तो छोड़ो, जितना है वही मुश्किल हो रहा है। मतलब कि देखो, घोटाले वोटाले करप्शन सारी गवर्नमेंट में होते हैं। हमने कांग्रेस के टाइम पे भी देखा, हमने दूसरी सरकारों के टाइम में भी देखा, ठीक है, जैसे कॉमनवेल्थ घोटाला वगैरह हो गया, ये कॉरपोरेट घोटाले होते हैं, है ना, मतलब कंपनी कंपनी में हो जाते हैं और इसका इम्पैक्ट आम जनता तक कम पड़ता है ना, बहुत कम। लेकिन ये सरकार क्या कर रही है, सीधा सीधा आपके घर में घुस के आपकी जेब में हाथ डाल के आपका पैसा निकाल रही है, आपको पता भी नहीं चल रहा। ठीक है, जब तक पता चलेगा तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। ठीक है, ये मेरी Stock Market की समझ ही है कि अदानी सही समय पे बड़े शॉर्ट्स करके मेंबर्स ने बहुत बड़ा पैसा बनाया, लोगों की लाइफ सेट हो गई है, ठीक है। तो ये एक अगर कोई बोलता है कि पॉलिटिक्स के बारे में बात करो मत करो, तो शायद मैं और मेरे मेंबर्स अदानी में बनाते ही नहीं, या Nifty में जितना बनाया वो बनाते नहीं, और जो बनाने वाले हैं वो भी नहीं बना पाते। पॉलिटिकल समझ होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, किसी भी Trader को, ठीक है यार। तो एनीवेज मैं कुछ डेटा शेयर करना चाहता हूँ आपसे कि ईपीएफओ का मामला एक्चुअली कितना बड़ा है और आप पर कितना असर डालने वाला है, है ना। तो बहुत सारे आर्टिकल्स फाइनेंशियल टाइम्स वगैरह के वो आप प्रेफर कर लो, ट्विटर पे बहुत सारी डेटा वो सब चल रहा है, है ना। बट इन्होंने कितना कितना आ, इनकी जर्नी कहाँ से शुरू हुई या कितना इन्होंने पैसा लगाया है, कितने रिस्क पर हैं, क्या क्यों लगा रहे हैं, क्या वो सब मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। देखो पहली बात तो प्रोविडेंट फंड या रिटायरमेंट फंड इतना सेंसिटिव होता है ये पैसा कि एम्प्लॉय को खुद को यूज़ करने नहीं दिया जाता है। ये एक मैंडेटरी सेविंग होती है ताकि भाई आप बूढ़े हो जाओ तो यही पैसा आपके काम आएगा, बीवी बच्चे घर वाले काम आए आए ना आए, लेकिन ये प्रोविडेंट फंड आएगा, इसकी इतनी अहमियत है, है ना। आप खुद नहीं निकाल सकते इसको, चाहे कितनी भी ज़रूरत हो, ठीक है। तो अभी तक हुआ क्या है, सारी सरकारों ने इसको टच नहीं किया है ना, या इसमें बहुत ही एक बहुत ही नॉमिनल investment कुछ Stock Market में जाता होगा या कोई रिस्की एसेट में, इस पैसे को कोई नहीं छेड़ता है ना, कोई सरकार हिस्ट्री में, है ना। लेकिन इस गवर्नमेंट ने तीन बार लॉज बदल के, कानून बदल के प्रोविडेंट फंड की लिमिट बढ़ाई है, ईपीएफओ को अप्रूवल दिया है कि आप और इन्वेस्ट करो Stock Market में, है ना। अदानी तो एक छोटा सा है कि अदानी अभी तो न्यूज़ में चल रहा है, दो अदानी स्टॉक में किए हैं, और हमें क्या पता, हमें क्या पता और कितना किया है, ना। तो पहली बात ये कि ये जो हो रहा है ईपीएफओ का प्रोविडेंट फंड का इशू, ये सिर्फ और सिर्फ इसी गवर्नमेंट में हो रहा है। इतनी हिम्मत कभी किसी गवर्नमेंट ने की नहीं, ठीक है, या इतना रिस्क नहीं लिया लोगों के इमोशंस के साथ या लोगों के फंड के साथ। अच्छे अच्छे डरते हैं खेलने में, इनको कोई डर नहीं है ना। ना किसानों की भी वाट लगा दी, तो आप और मैं कौन, आपके फादर का पेंशन ना आने तो आ जाओ सड़क पे, कौन सा धरना दे दोगे और क्या हो जाएगा, कोई नहीं सुनेगा, डंडे मार के घर भेज देंगे, नहीं मिलेगा चल जा, है ना। तो ये इस गवर्नमेंट की हिस्ट्री, किसान आंदोलन में भी अड़े हुए थे, कितना ही बड़ा आंदोलन हो दो, अड़े हुए थे, अड़ गए मतलब अड़ गए, मतलब बिल्कुल जब हद पार हो गई तब तो किसानों का इतने बड़े ग्रुप को, इतने बड़े प्रोटेस्ट को इतने महीने तक इन्होंने ये किया, तो आप और मैं धरने पे बैठ जाएं अगर कि हमारे पापा का दादाजी का पेंशन फंड नहीं आ रहा, पेंशन नहीं आ रही है, कोई नहीं सुनेगा, है ना।
कोई नहीं सुनेगा, इसलिए बोलता हूँ डेमोक्रेसी, ठीक है। तो एनीवेज ये था कि इन्होंने इससे बोल्ड डिसीजन लिए और अभी इन्फॉर्मेशन बस इतनी है कि अदानी के दो स्टॉक्स में पैसा लगाया है, एग्जैक्टली कितना लगाया है। पहली बात तो ईपीएफओ के पास कितना पैसा होता है, लगभग पंद्रह लाख करोड़ के आसपास है ना, चौदह पंद्रह लाख करोड़ के आसपास है, इतना पैसा इनको संभालना होता है, ठीक है। और उनके किस किस तरीके से कैसे यूज़ करते हैं उसमें जाएंगे, लंबा हो जाएगा, लेकिन इनके रिस्क, रिस्क ऑन मूव्स बहुत ही कम होते हैं, बहुत कम है ना। इनकी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है लोगों को बराबर टाइम पे रिटायरमेंट फंड देना, पेंशन फंड देना। पंद्रह लाख करोड़ बड़ा लग रहा होगा लेकिन उतना बड़ा है नहीं। तो इन्होंने अदानी एंटरप्राइज में लगभग तेरह सौ करोड़ लगाए, तेरह सौ चौदह सौ करोड़ के बीच में, लेकिन उससे बड़ा इन्होंने लगाया अदानी पोर्ट्स में, है ना, और वो लगभग तेईस सौ या पच्चीस सौ करोड़ के आसपास से, एग्जैक्ट फिगर नहीं पता, लेकिन कुल मिला के आप ये समझ लो साढ़े तीन चार हज़ार करोड़ के बीच में इन्होंने अदानी के सिर्फ दो स्टॉक में लगा दिए हैं। अब आप इसको कंपेयर करो, जो बीस हज़ार करोड़ अदानी एफपीओ से लाने था, वाला था, उसका ट्वेंटी परसेंट तो इधर से जुगाड़ हो गई है ना, ईपीएफओ से, लोगों के पैसे से, ठीक है। मोदी जी अपने घर से नहीं लाते, कोई नेता अपने घर से नहीं लाता, आपका ही पैसा उसी से चलता है, ठीक है। तो इतना पैसा यहाँ से हो गया। और चलो अपन एक ऑर्गेनाइजेशन की मिस्टेक मान सकते हैं, जैसे कि सिलिकॉन वैली बैंक का था, उन्होंने अपना रिस्क मैनेजमेंट नहीं किया, बॉन्ड मार्केट में ज़्यादा पैसा लगा दिया और इंटरेस्ट रेट बढ़ गए, सारी कोइंसिडेंसेस एक साथ हो गए और कोलैप्स हो गया। तो वो एक मिसमैनेजमेंट बोल सकते हैं। अगर हम ये भी सोचें कि चलो भाई ईपीएफओ से शायद मिसमैनेजमेंट हो गया हो, अदानी को उन्होंने उभरता सितारा समझा हो, अम, लगा दिया हो पैसा, है ना, तो, तो हो सकता है भाई ये कोई जानबूझ के नहीं किया हो। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली जो ट्रस्टीज़ होते हैं ना, प्रोविडेंट फंड के ट्रस्टीज़ होते हैं, कोई भी डिसीजन के प्रोविडेंट का फंड का पैसा, प्रोविडेंट फंड का पैसा कहाँ जाना है, किधर इन्वेस्ट होना है, ये एक ट्रांसपेरेंसी रखी जाती है। इनफैक्ट अप्रूवल लिया जाता है ट्रस्टीज़ का, उसके बाद ही investment होता है। यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि ट्रस्टीज़ को पता ही नहीं है कि प्रोविडेंट फंड का पैसा अदानी के स्टॉक में लगा है, है ना। अब ये कैसे हुआ, क्या हुआ, ये तो इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, जो इस गवर्नमेंट में होती नहीं है। क्या पता भाई किसी मंत्री का फ़ोन वोन आया हो कि लगाओ, मत बताओ किसी को, हम संभाल लेंगे। We don't know. Investigation, इसलिए तो इन्वेस्टिगेशन की बात होती है तो नेताजी पैनिक में एकदम शेरो शायरी करते हैं, या तो या फिर दरवाजे के पीछे से इसको जेल, उसको जेल, इस पे केस, उस पे केस, यही चल रहा है ना। इन्वेस्टिगेशन कराने में किसी कोई बुराई होनी नहीं चाहिए अगर आप सच्चे हो तो। किस बात का डर, कराओ इन्वेस्टिगेशन। इनफैक्ट आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी एज ए पॉलिटिशियन के, देखो हम पे झूठे आरोप लगाते हैं, लेकिन इन्वेस्टिगेशन होने ही नहीं देना, उस पर बात ही नहीं करना, आपको पता है इसका मतलब क्या है, है ना। तो और दूसरी बात, ईपीएफओ ने अदानी के स्टॉक में क्यों लगाया पैसे? क्योंकि म्यूचुअल फंड जो हैं ज़्यादातर, है ना, वो भी रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, लोगों का काफ़ी पैसा म्यूचुअल फंड में आता है, उन्होंने तो अदानी के स्टॉक में नहीं लगाया। लगाया किसने? जो आप ये देखो, अदानी के स्टॉक्स किसने खरीदे? L I C, S B I, S B I pension fund, है ना, और जो शेल कंपनीज हैं जो बाहर से चल रही हैं मॉरिशस वगैरह से, ठीक है, इन लोगों ने लगाया जो गवर्नमेंट के काफ़ी कंट्रोल में रहता है ना, एल आई सी वगैरह ये सब। तो ऐसे एक रिस्की बिजनेस ग्रुप में या ऐसे रिस्की स्टॉक्स में जहाँ पर मैनिपुलेशंस और हिंडनबर्ग रिपोर्ट और ये सब चीज़ें हो रही हों, वहाँ पर आप पैसा लगा रहे हो, लगा रहे थे और उसके बाद भी लगाते जा रहे हो, है ना। तो मतलब इतना रिस्की investment क्यों? तो मैं, मेरा जितना लॉजिक है वो ये है कि अदानी का जो फ्री फ्लोट का खेल है ना, अदानी 75% पैस जो शेयर्स हैं वो अपने पास रखता है, 10-15% एल आई सी ने खरीद लिए, 2-4-5% एस बी आई ने खरीद लिया है ना, और बाकी एक दो एक दो परसेंट इधर उधर खरीद लिए, 5% सिर्फ पब्लिक के लिए छोड़ो, वो 5% को बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, 95% जो हम रख के बैठे हैं उसकी वेल्थ अपने आप बढ़ती जाएगी। ये घोटाला है, 5% में खेलो, 95% वेल्थ बढ़ाओ, है ना। तो ये एक, तो उसी का एक हिस्सा था कि भाई फ्लोट, फ्री फ्लोट किस तरह से कम से कम कर दिया जाए अदानी का, है ना। तो उसके लिए ऑब्वियसली फंडिंग चाहिए, तो इधर उधर से ई पी एफ ओ भी उसका एक हिस्सा होगा। अदरवाइज़ कोई समझदार आदमी, एक रिटेल इन्वेस्टर या म्यूचुअल फंड कहाँ पर है <laughs> शेयर से क्या इसको हाथ ही नहीं लगाना, उसमें ई पी एफ ओ का पैसा कैसे जा सकता है। तो इट इज़ प्लान मूव और गवर्नमेंट जो भी है अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही सुप्रीम कोर्ट में, बट ये सब चीज़ें देख के यार कोई भी एक I don't know अंधभक्त भी हो गया तो भी उसको दिखेगा सरकार का काम है डायरेक्टली, है ना, गवर्नमेंट इज़ डायरेक्टली इन्वॉल्व, क्योंकि ई पी एफ ओ कोई, ई पी एफ ओ किसके अंडर में आता है, है ना। और बहुत सारी बातें उस पर बात करूँगा तो लंबा हो जाएगा, बट ये है ठीक है यार, यही बताना था कि इतना पैसा लगा है। और दूसरी बात मैं ये बता दूं कि ये तो सिर्फ अदानी का बताया इन्होंने कि दो फाइनेंशियल टाइम्स में बाकी जग-, जगह, बट और भी कहाँ कहाँ लगा है, किन किन रिस्की एसेट्स में, रिस्की स्टॉक्स में, क्या और भी डेप्ट, आ, वाली जो कंपनीज़ हैं जो Nifty में हैं या Stock Market है उनमें भी लगा है, हमें नहीं पता। लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर बोलूँगा जो मेरी समझ रही है Stock Market की, मैं पिछले साल इनफैक्ट डेढ़ साल हो गया, तीन बार मैंने अट्ठारह हज़ार पे शॉर्ट भी किया Nifty को, बढ़िया पैसा भी बनाया। लेकिन जुलाई अगस्त से आप देखो कि ये सब बढ़ गया है ना, एल आई सी का और ये सब ई पी एफ ओ ये सब। तो यूएस मार्केट नीचे जा रहे थे और इंडिया ऊपर जा रहा था। मेरे को समझ में आ गया था कुछ तो गड़बड़ है, है ना। इसलिए मैंने मेंबर्स को बता दिया था कि भैया केयरफुल, हेज वेज रख के और कैपिटल का फिफ्टी परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा नहीं और इंट्राडे ये सब बंद। समझ में आ गया था कुछ तो मैनिपुलेशन चल रहा है। जब जो डॉट्स थे ना जो समझ में नहीं आ रहा था वो हिंडनबर्ग रिपोर्ट से कनेक्ट हुए, है ना। हिंडनबर्ग से काफ़ी सारे डॉट्स कनेक्ट किए किस तरह से मैनिपुलेशन हो रहा है। तो जो चीज़ अदानी में हो रही है लगभग वैसी ही कुछ उस उससे कम स्केल पे हो रही होगी, वो सब तो इन्वेस्टिगेशन पता चलेगा। अपने Stock Market को भी चढ़ा के रखा है लोगों के पैसों से, यही फंड से, ईपीएफओ और जो भी सरकार के कंट्रोल में है एजेंसीज, इसका इस्तेमाल करके Stock Market को चढ़ा के रखा होगा और दिखा रहे हैं लोगों की भक्ति और बढ़ रही है कि रेजिलिएंट इकोनॉमी है, देखो मोदी जी के राज में देखो क्या हो रहा है। तो इस तरह के मैनिपुलेशंस हुए हैं। अदरवाइज़ जो मेरे एनालिसिस पे आप देखो तो यूएस मार्केट बिल्कुल बराबर चला है मेरे एनालिसिस पे, है ना। वहाँ के बॉन्ड मार्केट के हिसाब से जो भी मैंने शेयर किया sell and run away, but Indian market उस हिसाब से नहीं चला, क्योंकि यार अगर इतनी बड़ी ताकत गवर्नमेंट और ये सब आपके पैसों, गवर्नमेंट ताकतवर नहीं होती, आप लोगों का पैसा जो फंडिंग पड़ा हुआ है इसमें, है ना, ये ताकत है। इसको आप अगर मार्केट में डालने लगोगे तो कैसे गिरेगा? और एफ आई आई भी क्यों चाहेंगे कि गिरे? भाई उनको अच्छे रेट पर मिल रहा है। आप आ, अभी अठारह हज़ार, अठारह पाँच सौ यहाँ पर जितने पर भी इन्वेस्ट किया है आप लोगों का पैसा, आपके पापा का पेंशन का, रिटायरमेंट का पैसा, उससे से किसको फ़ायदा हुआ? एफ आई आई को, वो बेच के निकल लिया, किसको फ़ायदा हुआ, है ना यार। तो ये चीज़ें हैं और मुझे थोड़ा सा इस बात का तकलीफ़ है क्योंकि बहुत लोग जो आज प्रॉफिट में आए हैं या इतने महीनों का पेन देखा है, ये शायद पिछले साल सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में इनका कैपिटल चार चार पाँच गुना हो गया होता अगर ये मैनिपुलेशन नहीं होता तो। ठीक है, तो ये जो जर्नी हमारी इतनी लंबी हो रही है और उसमें से बहुत लोग नहीं भी सर्वाइव कर पाए होंगे, बहुत लोगों ने किया भी होगा, वो तो अपना अपना समझ के ऊपर है। बट ये एक ऑब्वियस रीज़न रहा है कि गवर्नमेंट ने आ, आपके पैसों का इस्तेमाल करके मार्केट मैनिपुलेट किए होंगे, बाकी इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा, है ना। तो ये सब अंदाजे हैं, है ना। सुप्रीम कोर्ट में जैसे जैसे चीज़ें सामने आएंगी पता चलेगा। बट हाँ, मेरा एक्सपीरियंस से मैं बता सकता हूँ कि ये चीज़ें नॉर्मल नहीं होती कि यूएस मार्केट ऑल टाइम हाई से बीस परसेंट नीचे, Indian market all time high मार रहा है। इसका, इसका मतलब <laughs> रिजल्ट भयानक होने वाले हैं। ठीक है, ये चीज़ें आगे हो सकती हैं बहुत, जब बहुत घरों में पेंशन्स आना बंद हो जाएंगी, रिटायरमेंट फंड बंद हो जाएंगे, बहुत लोग, बहुत जो पुराने लोग हैं, है ना, जो थोड़े ज़्यादा धार्मिक होते हैं, जो मोदी मोदी ये सब हैं, जब उनकी पेंशन बंद होंगी तो आप सोचो कितनी तकलीफ़, मतलब कितना बड़ा धोखा उनको महसूस होगा, आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, है ना, कि जिसके लिए हम अंधी श्रद्धा रखते थे आज रोड पर ला दिया, है ना। तो ये एक कड़वा सच है, है ना। और इसकी परतें, इसकी गहराई कितनी है ये तो वक्त ही बताएगा। बट जो चीज़ें मैं अपने वीडियोस में बोलता रहा पिछले साल नवंबर दिसंबर से ही बोल रहा था, क्रोनी कैपिटलिज्म, है ना, जब अदानी का इशू आया वो दिखा भी कि जब गवर्नमेंट बिजनेसमैन के लिए काम करने लगे, वो बिजनेसमैन गवर्नमेंट को फेवर करने लगे, तो इसमें इनकी जुगलबंदी में जनता की चटनी पिस जाती है, है ना। क्योंकि नेता अपने घर से पैसा नहीं लाता, बिजनेस, कोई भी बिजनेस लोगों के बिना चल नहीं सकता, तो इस्तेमाल किसका होता है? लोगों का, आपके पैसों का। तो क्रोनी कैपिटलिज्म ने अच्छे अच्छे देश बर्बाद किए हैं और अपने देश में एग्जैक्टली वही हो रहा है, ठीक है। And I support this slogan, आजकल बहुत चल रहा है कि भैया प्रधानमंत्री पढ़ा लिखा होना चाहिए, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि अदानी या जो भी इनका जो इनर सर्किल है मैनिपुलेट कर रहे हों, है ना। मैं तो, लेकिन देखो, मैं थोड़ा सा एग्रेसिव होता हूँ गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोलने में, नेताजी के अगेंस्ट बोलने में, बिकॉज वोट हमने आपको दिया है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। आप बोलो कि हमें पता नहीं था, ये ये सब नहीं चलता, है ना। आप रेड लाइट तोड़ दो, बोलो यार सॉरी यार गलती हो गई, तो क्या आपने, या तो आपके चक्कर में किसी की जान चली गई, एक्सीडेंट हो गया, किसी की टांग टूट गई, आप ये थोड़ी बोल सकते हैं अरे यार हो गया यार सॉरी यार, देखो यार मैंने तुम्हें धर्म की पुंगी तो दी ना यार झुनझुना बजाने के लिए, है ना। तो ये चीज़ें हो रही हैं। और इज़राइल में आप देखो, इज़राइल में जो अपने नेताजी चाह रहे हैं कि कॉलेजियम सिस्टम हटाओ सुप्रीम कोर्ट से, सुप्रीम कोर्ट में जज हम चुनेंगे, ऐसा वैसा ऐसा, ये एक बहुत, यही चीज़ इसराइल में हो रही है, है ना, कि वो जुडिशरी सिस्टम अपने कंट्रोल में चाहता है और उसने उस पर एक्शन भी लेना शुरू कर दिया है। तो फिर जनता सड़क पर आ गई कि आप क्या कर रहे हो, कि अब वहाँ पे जनता पढ़ी लिखी है, है ना, चाहे मेल हो फीमेल हो, गांव हो शहर हो, सब तो देखो आप जन सैलाब उमड़ पड़ा है, क्योंकि उन्हें पता है हमारी लगने वाली है। लेकिन यहाँ पे इंडिया में एक्चुअली लिटरेसी उतनी है नहीं, और दूसरा कि वो धर्म का झुंझुना पकड़ा दो ना तो पढ़े लिखे लोग भी गंवार बन जाते हैं। तो यहाँ पे कर भी दिया, सुप्रीम कोर्ट का सिस्टम चेंज कर दिया, मोदी जी अपने हिसाब से जज चुनने लगे, अपने हिसाब से फैसले दिलवाने लगे हैं, है ना। तो लोग हो सकता है उतना सब मतलब ये विरोध ना करें, है ना। तो जो भी है सिचुएशन बहुत डेंजरस है, और छोटा मोटा होता तो मैं कुछ बोलता ही नहीं, मुझे क्या करना, लेकिन चीज़ें इतनी ख़राब हैं और इतनी ख़तरनाक हैं कि भाई दिल पे बोझ लेके नहीं मर सकता। जो है बोलो, और सही बोलो, बिंदास बोलो, इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के हिसाब से बोलो। ये आप सबकी, जितने सुन रहे हो ना, आप सबकी जिम्मेदारी है कि आप अपने देश की सरकार को क्रिटिसाइज़ करो, विरोध करो, है ना। लेकिन डरा के रखा है, जेल में डाल देंगे, इस बहाने कहीं उस बहाने। अब देखो, अब आप लोग जाओगे जेल में, आप करके देखो विरोध, मेरे पापा का पेंशन नहीं आ रहा। पुलिस क्या देख नहीं रही क्या कि मोदी जी की क्या शान है, पप्पू को जेल में डाल दिया। पुलिस की औकात है आपकी रिपोर्ट लेने की। सबको दिख रहा ताकत किसके पास है। तो जहाँ ताकत ही सब कुछ हो जाती है और डेमोक्रेसी खत-, ख़त्म हो जाती है, वहाँ मरने वाली होती है जनता, है ना, जनता पे ली जाती है। तो जो अंधभक्ति कर रहे हो, एक बात अच्छे से समझ लो कि मुझे ये सब बोल के, ये सब करके घंटा कुछ नहीं मिल रहा, उल्टे दुश्मन पचास बन रहे, है ना। मिलना जाना कुछ है नहीं और चैनल को रिस्क पे रख दिया है। कद्र करो, है ना, ऐसे लौंडे बहुत कम होते हैं, कद्र करो, है ना। वो तो जस्ट एक पेट्रियन कर दिया है कि जो लोग कनेक्टेड रहना चाहते हैं ट्रेडिंग और उसको सेपरेट कर दें, चल भाई ये गया तो वहाँ है। लेकिन फिर भी मुझे क्या बोलने की ज़रूरत है, I am a well established guy, मुझे क्या ज़रूरत कि मैं इतना रिस्क लूँ। सोच समझ के ले रहा हूँ। और मार्केट में भी देखो आप, जो मैं बोलता हूँ वो होता है। और मैं आपको डायरेक्टली ये प्रेडिक्शन कर रहा हूँ कि आप लोग जो भक्ति कर रहे हो आप ही खतरे में हो, दूसरा कोई नहीं है।
है ना। ये चीज़ें आपके घर तक पहुंचने वाली हैं। आपको ये एंटरटेनमेंट लगता होगा, ओ वाह मोदी जी यार पप्पू को जेल में डाल दिया, <laughs> मज़ा आ रहा होगा, हाँ? गुंडागर्दी पसंद आती है, एक फन होता है उसमें। जब ये आपके साथ होगी ना और सुनने वाला कोई होगा नहीं, बहुत पछताओगे कि मैं क्या अनपढ़ गंवार बन के क्या हरकतें कर रहा था। मैं किसी पॉलिटिकल के पार्टी के फेवर में, इसके अगेंस्ट में, उसके अगेंस्ट में, ये सब चलता रहता है। पॉलिटिक्स में तीन चॉइसेस होती हैं, मैं बोलता हूँ, एक तो ख़राब, एक बहुत ख़राब और तीसरा ख़तरनाक, है ना। बैड, वेरी बैड और डेंजरस। तो डेंजरस को तो एलिमिनेट करो, ये पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। बैड और वेरी बैड में कुछ चूज़ कर लो भैया, डेंजरस वाले तो ये जो है ना, ये डेंजरस है। ये भाई आपके घर में घुस के, आपके पापा ने जो इतनी साल नौकरी की, दादाजी ने इतने साल नौकरी की, उस पैसे पर हाथ डाल दिया है, बात आपके घर तक पहुंच चुकी है, ठीक है। और अगर पावर इतनी ज़्यादा शिफ्ट हो गई, वो भी धर्म के बेसिस पे, तो घर में घुस के मारो मारा जाओ, ठीक है। मतलब कि धर्म के नाम पे फिर सब कुछ होता है। धर्म के नाम पे सती प्रथा भी शुरू हो सकती है कि भाई आ, ये चले गए तो अब ये क्यों है, धर्म के हिसाब से चलो। ये खैर इसको ऐसा होगा ही नहीं, लेकिन ज़रूर ऐसा होगा ये बोल नहीं सकते, लेकिन जब चीज़ें बिगड़ती हैं तो किसी भी एक्सटेंट तक जाती हैं, है ना। तो इसलिए भाई पावर हमेशा बैलेंस में रहे, है ना। I am pro democracy, I am not pro any party, है ना। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने मुझे लोगों को राइट, लोगों को अवेयर करने का या बोलने का, फ्री स्पीच का एक राइट दिया है, उसका मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ कि ये ख़तरे हो सकते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ बी वेरी केयरफुल, है ना। मेरे अननेसेसरी पचास दुश्मन बना के मुझे कुछ मिलना नहीं है। जो लोग आप मेरे को, मेरे को गलत नज़र से देखते हो, गलत सोचते हो, भाई साहब मैं आपकी मदद कर रहा हूँ। कल को अगर मर गया तो शान से मरूंगा, जो दिल में था बोल के गए, जो सही था वो करके गए। मरना सबको है। ये थोड़ी यार कि यार अरे यार मेरा चैनल है यार, कुछ साला गायब कर दिया तो मेरा तो बढ़िया रेवेन्यू आता है यार, ये कायरता में नहीं है। हाँ, वाइस बहुत ख़तरनाक लोंडा है ना, बहुत हरामी लोंडा है। तो उन करते हुए हैं जो अच्छा लग, जो सही है तो है ना कद्र करो, है ना। ऐसे लोग कम मिलेंगे। और जो इज़राइल में देख रहे हो आपके लोग उतर आए सड़कों पर, इंडिया में तो इतना डिवाइड है कि किसान उतर आए थे सड़क पर, उनको भी एक साल घसीटा था और उसके बाद कुछ नहीं, एक प्रॉमिस दे दिया था बस।
तो आप कौन हो यार? ये न्यूज़ में चलेगा ही नहीं कि provident fund is an issue, चलेगा ही नहीं। किसको पता चलेगा? जो भुगत रहा है सिर्फ उसको पता चलेगा। अब जब वो मिलजुल के जब आएंगे सड़क पे तो लाठियां खाएंगे। ठीक है यार, चीज़ें बहुत ख़तरनाक हैं, है ना, बच के रहो, मैं इतना ही बोलूँगा बस। और एज ए Trader आप कनेक्टेड रहना चाहते हो, पेट्रियन पे रहो, यूट्यूब पे हैं ही जब तक चल रहा है, और चलता रहे तो अच्छी बात है, है ना। कुछ जो कॉन्स्टिट्यूशन में राइट दिया है वही कर रहे हैं, तो इसमें मुझे तो भरोसा है भाई, सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा है, और कुछ इन्वेस्टिगेशन में निकल के आनी चाहिए चीज़ें, है ना। चलो यार वीडियो क्लोज़ करता हूँ, मिलते हैं कल Live Market में। और शेयर कर दो वीडियो, है ना, कोई भक्त वक्त है उसके साथ शेयर कर दो। बात अब एंटरटेनमेंट, टीवी, ट्विटर यहाँ तक नहीं रह गई है, बात आपके घर में घुस चुकी है, ठीक है। कितना नुकसान करेगी, कम करेगी, ज़्यादा करेगी, this can be a matter of discussion, लेकिन आपके घर तक नेताजी के हाथ घुस गए हैं। और अब सोचो अगर ईपीएफओ ने अदानी में इन्वेस्ट किया है, ईपीएफओ ने दूसरे इसकी एसेट में इन्वेस्ट किया है, अगर मान लो नीरव मोदी बन गए और गए बाहर, तो आपका पैसा क्या होगा? और इस पैसे का तो स्केल ही अलग है, हज़ारों करोड़ों लाख में पहुंच जाएगा, जैसे जैसे निकल के आएंगी नई नई चीज़ें, लाखों करोड़ों में पहुंच जाएगा। तो अदानी के तोते में ना जान फंसी हुई है, अदानी में तो के तोते में बहुत लोगों की जान फंसी हुई है। अदानी चलेगा तो भैया, अदानी की चलेगा तो <laughs> आपको अपना पैसा मिलेगा। कहीं अगर अदानी डूबा भाई साहब, नुकसान किसी नेता का पॉलिटिकल होगा, लेकिन आपका डायरेक्टली होगा। ये जो टैक्सेस बढ़ रहे हैं ना, एलटीसीजी की खबरें आप तो सब सुन ही रहे हुए, पढ़ रहे हुए हैं। एसटीटी बढ़ा दिया पच्चीस परसेंट, अचानक से अभी क्यों बढ़ने लगे टैक्स? बहुत सारी बातें हैं यार, है ना, बोलूँगा तो और लंबा होता चला जाएगा, बट इन शॉर्ट आप समझ लो कि चीज़ें ख़तरनाक लेवल पे पहुंच चुकी हैं। और एक कोई भी देश तभी सही चलता है जब पावर बैलेंस में रहे। अपोजिशन को पप्पू बना दो इसमें आपका और हमारा फ़ायदा नहीं है। शायद एंटरटेनमेंट मिलेगा कि यार देख इसकी बेचारे की पिल्ला बना दिया इसको, यार जेल भेज दिया ना, इससे आपको एंटरटेनमेंट मिल सकता है। लेकिन डेमोक्रेसी में ये चीज़ बहुत ख़तरनाक है। अमेरिका में देखो पावर कभी एक तरफ नहीं होती, 55% वोट इसको तो 45% वोट दूसरी पार्टी को, 48-52 ऐसे परसेंटेज में इलेक्शन रिजल्ट डिसाइड होते हैं। मतलब जनता वहाँ की इतनी समझदार है कि एक को सर पे नहीं बैठाना, जैसे यहाँ जनता ने बैठा दिया है धर्म के नाम पे, है ना। तो प्रो डेमोक्रेसी है ना, प्रो डेमोक्रेसी ही होना चाहिए। हर एक बंदे को अपने अपोजिशंस की भी रिस्पेक्ट करो, भले ही वो कितना भी पप्पू हो। मे भी शायद राहुल गांधी उतना इमेच्योर मैच्योर लीडर ना हो, इमेच्योर हो, गलतियाँ करती हो, जो ऑर्डिनेंस फाड़ा था आज वो उसी की सज़ा भुगत रहा है, ये सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन हमको देश के नागरिक होने के तहत उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए कि भाई वो अपोजिशन में है और अदानी के मुद्दों पर सवाल उठा रहा है, मीडिया उसको कवर नहीं कर रहा, उसकी ट्रोलिंग कर करके हर जगह हर जगह सर्कुलेट की जा रही है, उसकी इमेज ऐसी बना दी है कि अगर ये आ गया तो हम मर ही जाएंगे। अब शायद कुछ ना कुछ तो रहा होगा, ये भारत जोड़ो यात्रा है या जो भी है, कि आप ये समझ जाओ कि अगर ये सरकार इसका मुंह बंद कराने पर इतनी उतारू है राहुल गांधी का, तो समझो कुछ तो अच्छा किया होगा उसने रिसेंटली, या कुछ तो इंटेलिजेंस का डेटा होगा बीजेपी के पास कि यार ये जो काम कर रहा है भारत जोड़ो यात्रा या इस इमेज का रीमेक कर रहा है, ये हमारे लिए ख़तरनाक है। कुछ ना कुछ तो होगा, तभी तो उसके पीछे पड़ गए, नहीं तो सच में पप्पू होता तो उस पर थूकते भी नहीं ना। इतना कौन भाव देता है कि तेरे को केस करा रहे हैं, जेल डाल रहे हैं, वो तो फ़ायदे की चीज़ होता। लेकिन उसका मुंह बंद करा के पार्लियामेंट कैंस सदस्यता कैंसिल, घर भी खाली करो, सब बोरिया बिस्तर, मतलब बंदे में दम होगा तभी कर रहा है। बहुत सारी चीज़ें हैं, हमको एज ए सिटीज़न अपोजिशन की रिस्पेक्ट करना चाहिए, ना कि इसको एंटरटेनमेंट लेना चाहिए कि अरे मोदी मतलब छप्पन इंच और फिर पप्पू। नहीं भाई, जितनी गवर्नमेंट इंपॉर्टेंट है उतना अपोजिशन भी इम्पोर्टेंट है, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो जो टीएमसी हो, चाहे वो साउथ इंडिया के पार्टीज़ हों, भाई ये सब बहुत ज़रूरी है। आपने देखा दो बार ले आए, नेताजी का जेब आपके घर तक पहुंच गया, नेताजी का हाथ आपके जेब तक, <laughs> आपके घर में उसके आपकी जेब तक पहुंच गया है। यही चलता रहा तो आपके गर्दन तक भी पहुंचेगा, इस पर बिल्कुल डाउट मत रखना, है ना। ये रूल है, ये रूल है। नेता भगवान नहीं होता, नेता इंसान होता है और उसके साथ पचास लोग जुड़े होते हैं, और इसलिए आप देखो कि डेस्परेशन है, ठीक है। तो थोड़ा अपने फादर से, ग्रैंडफादर से बात कर लो, पेंशन बराबर आ रही है, कुछ नोटिस ये सब तो नहीं आया है, है ना। क्योंकि ईपीएफओ ने तो बोल दिया, सरकार को प्रपोजल दे दिया कि आप बढ़ा दो ये रिटायरमेंट एज, हमारा मुश्किल हो रहा है। ठीक है यार, वीडियो क्लोज करता हूँ, मिलते हैं कल Live Market में। और बातें अगर मैं ये चाहता हूँ कि ये भक्तजनों को तो शेयर कर दो, हाँ, मैं गाली खा लूँगा, मैं, मैं तो एक्चुअली गाली खाने में मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं पढ़ता ही नहीं हूँ कौन क्या बोल रहा है यार, क्या मुझे पता है यार मेरा आईक्यू लेवल क्या है, और जो कोई भक्तजन है या क्या है उनका क्या है। तो जहाँ मैच ही नहीं है वहाँ पे तो मैं एक भी कमेंट नहीं देखता। मुझे जो बोलना होता है मैं बोल के या कर, कर देता हूँ, बाकी टीम ही संभालती है ना। तो ये सब तो मैं टाइम ही नहीं रहता, ठीक है। मार्केट की सर्च ये सब में ही टाइम निकल जाता है। और भी सारी चीज़ें हैं, बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं ज़िंदगी में, उनके साथ भी टाइम गुजारना पड़ता है। जो हॉबीज़ हैं, क्रिकेट खेलना, वो सब तो म्यूज़िक म्यूज़िक ये सब में भी टाइम जाता है ना। तो मैं सारी चीज़ों का बैलेंस रखने की कोशिश करता हूँ, बट क्योंकि प्री इलेक्शन ईयर है और इतनी ख़राब चीज़ें हो रही हैं, जो यार आपकी महंगाई है या इंटरेस्ट रेट बढ़ गए हैं इतने, इस पर लोगों की होम लोन की किस्तें हैं, ये सब इतनी महंगी हो गई हैं, बेचारे जाते हैं ख़रीदने, जिस पैसे में जितना सामान महीने का आ जाता था उससे दस दिन भी नहीं चल रहा घर। ये सी चीज़ें ग्राउंड लेवल की हैं, उसको ये बोल के जस्टिफाई नहीं कर सकते कि यार ठीक है हमारा, हम सेफ तो हैं। अरे सेफ भाई साहब आपके दादा परदादा भी थे, ठीक है, चाहे इसका <laughs> किसी भी गवर्नमेंट में, ठीक है, आपका धर्म खूब सेफ था, मुग़लों में भी, अंग्रेज़ों के राज में भी। तो भाई दो हज़ार चौदह से ख़तरे में आ गया क्या? इसके पहले तो बढ़िया चल रहा था। ये एक बनाया जाता है माहौल कि भाई आप या तो अपनी सुविधाएं देख लो, या तो आपको चीज़ें सस्ती चाहिए ये सब देख लो, या लिविंग स्टैंडर्ड ऊपर करना ये देख लो, या फिर एग्जिस्टेंस का देख लो। देखो वो सब कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, वो सब आपका लिविंग स्टैंडर्ड गिरता जाएगा, सब होता जाएगा। अगर वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया तो आपका एग्जिस्टेंस ही चला जाएगा। ये एक माहौल बनाया जाता है टीवी पर, है ना। टीवी भी ये चैनल देखना बंद करो, कोई मतलब नहीं है ब्रेन वॉश होके दिन रात जो रियल इश्यूज़ हैं, रियल जो खबरें हैं जो दिखानी चाहिए, वो तो आती ही नहीं है, तो क्या करोगे देख के। मेरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन भी इनफैक्ट नाइन्टी परसेंट अभी फॉरेन मीडिया है। कुछ इंडियन जर्नलिस्ट हैं जिनको मैं फॉलो करता हूँ, बट वो भी बेचारे दबे कुछ सुर में बोल पाते हैं, उतने ओपनली नहीं बोल पाते जितना वॉल स्ट्रीट जर्नल या फाइनेंशियल टाइम्स, है ना, या दूसरे फॉरेन मीडिया करते हैं। ठीक है, मीडिया आपको ये नहीं बताएगी कि जो फॉरेन मीडिया है या फॉरेन जो गवर्नमेंट्स हैं दूसरी इंक्लूडिंग यूएस, इन्होंने इतना जम के क्रिटिसाइज़ किया है कि ये मतलब जो आपके पोजीशन का मेन लीडर है उसका आप पार्लियामेंट से निकाल रहे हो उसको, वो भी ऐसे फटाफट, है ना। और उसमें भक्त लोग क्या ये वो देते हैं कि यार तो वो तो कोर्ट ने किया मोदी ने, जब डिसीजन अच्छा लगे कोर्ट का, अरे मोदी जी ने देखो, मोदी जी ने अपना कहा जो बोला था वो किया, ये कोर्ट का डिसीजन आए फेवर में तो मोदी जी ने किया, जब फेवर में ना आए या पोजीशन के लिए बुरा हो तो उसमें मोदी जी का थोड़ी, वो तो कोर्ट ने किया ना। तो ये भक्त लॉजिक हैं जिनका कोई अनपढ़ गंवारों वाला ये चीज़ें होती हैं। तो एनीवेज ये यूएस ने और बाकी सारे देश थू थू कर रहे हैं इस पर, क्योंकि देश का नाम खराब हो रहा है, यहाँ डेमोक्रेसी बची नहीं है, फॉरेन इन्वेस्टर्स घबराए हुए हैं, स्टॉक मार्केट खतरनाक क्रैश होने वाला है, खतरनाक क्रैश होने वाला है। ये मेरा प्रोडिक्शन है, मेरा व्यू है। और क्योंकि स्टॉक मार्केट तो भाई सबका बाप होता है और करप्शन को कभी माफ़ नहीं करता। अदानी ने सारी जुगाड़ तुगाड़, एफ पी ओ सब्सक्राइब करवा लिया, सब करवा लिया, आज बेचारा दस, आठ दस परसेंट आज भी डाउन रहा। स्टॉक मार्केट माफ़ नहीं करता भाई। और ये चिंता वाली बात है, जैसे जैसे डूबेगा L I C, S B I, आपका रिटायरमेंट फंड, आपका pension, pension fund, E P F O, सब नीचे। नुकसान किसी नेता का नहीं है, आपका है, पैसा आपका है, है ना। तो ये होगा जिनकी पेंशन नहीं आएगी, जो दादाजी लोग हैं या आपके फादर लोग हैं, वो सोचेंगे यार साला मैं अदानी के दस दस शेयर खरीद रहा था या मुझे बोला गया व्हाट्सएप फॉरवर्ड पे, मैं तो सारी मदद की, मेरा ही पैसा खा गया यार, मेरा ही पेंशन रोक दिया। ये धोखा हुआ ना, बहुत दर्दनाक होगा। इसीलिए थोड़ा भारी मन से वीडियो बनाया है, क्योंकि मुझे तो ये गेम बिल्कुल बहुत आराम समझ में आ गया। मैं जब ट्रेडिंग 2007-8 से ही शुरू की है, 2009 से समझ गया था मैं भाई politics is very important for market. और ऐसा अगर कोई बोले कि पॉलिटिक्स अलग रखो, ट्रेडिंग अलग रखो, हम तो तुम्हारे पास ट्रेडिंग के लिए आए हैं, तुम पॉलिटिक्स की बात, तो समझो वो ट्रेडिंग नहीं करता, हाँ। या फिर वही जो है अंधभक्त है, उससे सुना नहीं जाता, सहा नहीं जाता, आवाज़ दबाना चाहता है, ये सब रहेगा ना। तो फ़ैन फॉलोइंग भी वैसी रहती है, भाई देख रहे हैं कि हमारा लीडर आवाज़ कैसे दबा रहा है सबकी, तो जो अंधभक्त हैं वो भी चाहेंगे भाई हम भी आवाज़ दबाएं सबकी। तो एक तरीका ये भी है कि भाई आप बोल तो सकते नहीं क्योंकि देख रहे हैं कि यहाँ तो प्रॉफिट ज़बरदस्त चल रहा है मार्केट में, स्पेशली इंट्राडे वीकली मंथली में अठारह पाँच सौ अस्सी छः सौ से जम के शॉर्ट कर रहे हैं और बाउंस आ रहा है तो उसमें भी बना रहे हैं। ये तो सब मेंबर्स खुद ही बोलते हैं, तो ज़्यादा ये भी नहीं बोल सकते कि अरे तुम इसलिए कर रहे हो इसलिए कर रहे हो, तो, तो क्या करें फिर, यही बोल सकते हैं कि यार देखो ट्रेडिंग अलग रखो मार्केट अलग। नहीं भाई, दोनों बहुत, दोनों साथ चलेंगे और बहुत ख़तरनाक तरीके से साथ चलेंगे 2024 इलेक्शन तक। सोचो यार 2009 में दो अपर सर्किट लाइफ चेंजिंग होते हैं ये मूव्स ट्रेडिंग के लिए, तो आप कैसे अलग कर सकते हो पॉलिटिक्स और ट्रेडिंग को? स्टूपिड है यार, मतलब ऐसा थॉट आना भी बहुत ही नाइव है। वो बहुत ही भोला इंसान है या बहुत ही करप्ट इंसान है, ये नॉर्मल इंसान ही नहीं बोलेगा पॉलिटिक्स अलग रखो और चैनल ये अलग रखो ट्रेडिंग, है ना। तो ये है यार, अम, तो वीडियो क्लोज़ करता हूँ, है ना, शेयर कर दो भाई किसी अंधभक्त के साथ और बताओ भाई कि बात घर तक पहुँच चुकी है, है ना। एंटरटेनमेंट मत देखो टीवी पर, बात तुम्हारे घर तक पहुँच चुकी है और बहुत तेज़ी से नए नए खुलासे होंगे, क्या पता किस किस लेवल पे बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। अपनी एक ही होप है, सुप्रीम कोर्ट। टीवी मीडिया से कोई होप नहीं है। जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं सबके परिवार होते हैं, अपनी औकात में बात करते हैं, पता है मोदी जी ने पप्पू को नहीं छोड़ा, दुनिया क्या सोचेगी, कुछ नहीं सोचा, करवा दिया अंदर, है ना। देखो एक और चीज़ मैं बोलूँ, राजनीति जो मोदी जी की होती है ना, बहुत सिंपल एक लॉजिक बता रहा हूँ। ये क्या है, अपने ऊपर जो इनके ऊपर अटैक होते हैं इनका इस्तेमाल करते हैं और आगे बढ़ते हैं। जैसे चौकीदार चोर है, चोर है, है ना, चौकीदार चोर है, ये नारा लगा था, ठीक है। तो इन्होंने इसको कितने चालाकी से अपने पॉलिटिकल फ़ायदे के लिए ये किया कि मन की बात में चौकीदारों को संबोधित कर रहे हैं कि चौकीदारों का अपमान हो गया। एक अलग से आ, जो भी है अपने भाषणों में कि चौकीदारों का अपमान हो गया, भले ही अपोजिशन उस उनको टारगेट कर रहा हो, लेकिन उसको वो मोड़ के देश की तरफ ले जाते हैं कि भाई ये मेरे को नहीं, ये तुमको बोल रहे हैं।
तो ये जो डिसीजन आया ना मोदी समाज वाला, राहुल गांधी ने तो ललित मोदी, नीरव मोदी नाम लिए थे, है ना, और उसका इंटेंशन आप समझ सकते हो क्या था कि भाई ये मोदी वाले ही क्यों होते हैं, क्यों भागते हैं देश छोड़ के। नहीं, ये थोड़ी बोला कि मोदी समाज भाग जाता है देश छोड़ के, ये मोदी क्यों होते हैं ज़्यादातर, वो गुजरात से ही क्यों होते हैं, ये था, इसमें कोई वो नहीं था। लेकिन मोदी जी का जो पॉलिटिकल प्ले है, है ना, कि किस तरह से अपोजिशन के अटैक को जनता पर अटैक बताना है, तो उसी का उन्होंने इस्तेमाल करते हुए ये बोला कि तुमने मोदी, सारे मोदी ऐसे क्यों होते हैं, तो मोदी समाज, तो ऐसा हो सकता कि दिमाग तो मोदी का है कि किसी से करवाया हो केस कि भाई तू कर, मोदी समाज की तरफ से कर, फिर क्योंकि सोच मोदी जी की है कि तुमने मुझ पर अटैक नहीं किया, तुमने एक समाज पर अटैक किया, चौकीदार समाज पर अटैक किया, मोदी समाज पर अटैक किया है। तो ये जो डिसीजन आया कोर्ट का, ये exactly in line with political play of Modi. जिस तरह से पॉलिटिक्स खेलते हैं, बिल्कुल इन लाइन डिसीजन आया है कि ये मोदी समाज पर हमला है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, है ना। ठीक है, इसको चैलेंज किया जाएगा, कानूनी प्रक्रियाएं हैं, वो सब होंगी, लेकिन आप और हम एक ज़मीनी स्तर पे बात करें तो अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं, भाई ये डिसीजन बहुत ही लो क्वालिटी का लगता है और इसको हाई कोर्ट में चैलेंज करना चाहिए और ये पलट भी जाएगा डिसीजन, है ना। बट इस बीच में हुआ ये कि जो राहुल गांधी स्पीच देने वाला था अदानी पर, फिर से बोलने का मौका मिलता, अब उस टेंशन से फ्री हो गए मोदी जी के, अब कोई नहीं बोलेगा अदानी पे, बच गए, है ना। फिलहाल एक पत्ता तो कट गया, लेकिन भाई दुनिया में बहुत थू-थू हो रही है, बहुत थू-थू हो रही है। तुम टीवी चैनल देख के कुछ नहीं मिलेगा, सच्चाई से दूर रहोगे, कोसों दूर रहोगे, है ना। दुनिया पर नज़र रखो, लोग भी क्या बोलते हैं हमारे बारे में <laughs> उस पर नज़र रखो, ठीक है। किसी देश को ये पसंद नहीं होता कि आज चाइना में कोई अपने अपोजिशन लीडर को मार दे, भले ही अब चाइना वन पार्टी टाइप बन गया है, है ना, या इसराइल में सुप्रीम कोर्ट पे कंट्रोल कर ले नेतन्याहू, ये चीज़ें पूरी दुनिया में थू-थू होता है इन पर, है ना। क्योंकि क्यों होता है, क्योंकि समझ में आ जाता है ये देश अब इसका फॉल स्टार्ट हो गया है, ये अब एक आदमी या एक पार्टी के भरोसे चलेगा। देश अमर होता है, है ना, लेकिन नेता या पार्टी अमर नहीं होती। कई देशों में पार्टी बदल जाती है, पार्टी जो एग्जिस्ट करती थी वो ख़त्म हो जाती है, लेकिन देश तो हमेशा रहता है ना। तो अटल बिहारी जी का जो मेरी ये जी इसके मोदी की पॉलिटिक्स देख के मेरा अटल बिहारी वाजपेयी के लिए रिस्पेक्ट सौ गुना बढ़ जाता है यार। मतलब एक एमपी खरीद के वो पाँच साल पीएम बने रह सकते थे, लेकिन अपने वैल्यूज़ से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, ठीक है। तो इतने हाई स्टैंडर्ड आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते आज की डेट में, उसको लोग अपने अपने तरीके से जस्टिफाई भी करेंगे, लेकिन एक ब्रांड था, है ना, भारत का नाम बड़ा ज़बरदस्त था, क्योंकि जब परमाणु, हमने पहला परमाणु परीक्षण किया था तब अटल बिहारी के अगेंस्ट कोई अमेरिका कोई कुछ बोल नहीं पाया था, क्योंकि पता था कि देश में इनकी इमेज जो है बहुत सॉलिड है। थोड़े बहुत बातें हुई होंगी बट ये था, है ना। और इतनी उनका कद बड़ा था कि उनको पीवी नरसिम्हा राव अपने साथ फॉरेन ट्रिप्स पर ले जाते थे। तो पाकिस्तान वगैरह ये सोचता था कि यार ये तो अपोजिशन पार्टी का है, ये कहाँ से आ गया, क्योंकि वहाँ तो दूसरे देशों में अपोजिशन गिराने पे ही लगा रहता है किस तरह हम सरकार गिराएं, तो अपोजिशन और ये साथ में आ रहे हैं, हैरान होते थे वो लोग। तो ये एक स्टैंडर्ड था, ये हाई स्टैंडर्ड्स थे हमारी डेमोक्रेसी में नाइन्टीज़ में, अर्ली टू थाउजेंड्स में। ये कांग्रेस के जो घोटाले हुए, जो भी स्कैम सब, कोयला और टू जी, ये सब इसने ख़राब कर दिया ना। एटलीस्ट कांग्रेस ने आपके जेब पर हाथ नहीं डाला था, है ना, आपका पीपीएफ टच नहीं किया था, मीडिया को नहीं दबोच लिया था कि भाई तुम वो चलाओगे जो मैं चाहूँगा। कांग्रेस ने इतनी गालियाँ खाई हैं, बेचारे चवालीस सीट पर रह गए, तो उनको अपने किए की सज़ा मिल चुकी है, है ना। लेकिन ये जो कर रहे हैं ना, इनके बाप हैं, बहुत ख़तरनाक टाइम है। और जैसे जैसे 2024 आएगा मैं और बात करा करूँगा इन बारे में, ये सब मुद्दों के बारे में, बिकॉज़ मार्केट पर भी डायरेक्ट इनका इम्पैक्ट होने वाला है और आपकी और हमारी और हमारे फादर ग्रैंडफादर फैमिली की ज़िंदगी पर डायरेक्ट इम्पैक्ट होने वाला है। ठीक है, कोई पुलिस आज की डेट में रूलिंग पार्टी पर एफआईआर करने को तैयार नहीं है। ठीक है, कोई भी रूलिंग पार्टी का नेता तुम्हारे घुस, घर में घुस के कुछ भी कर डाले, कोई नहीं लिखेगा। पप्पू जेल चला गया, कोई चाहेगा कोई पुलिस थाने वाला, थानेदार या एसपी कि भैया मैं भी चला जाऊँ जेल? कैसे उसकी हिम्मत ही नहीं होगी रूलिंग पार्टी के अगेंस्ट चूं करने की। कॉमन सेंस है यार, मत बनाओ ऐसा माहौल, है ना। बहुत बुरा, बहुत बुरा, बहुत क्या बोलते हैं, बहुत बुरी सज़ा मिलेगी इसकी, है ना। अंधे होके, इग्नोरेंट होके, एक ऊपर वाला भी मदद करने नहीं आएगा कि मैंने तुझे दिमाग क्यों दिया था साले, <laughs> क्यों दिया था तुझे, इसलिए दिया था। ठीक है, और मोदी जी सेंसिटिविटी की उम्मीद मत रखो, क्योंकि जो नेता रिटायरमेंट फंड, पेंशन फंड के साथ खेल रहा है अपने दोस्त के लिए, ये जिस लिए भी, सोचेगा आपके बारे में। किसानों का हालत ख़राब कर दी, आर्मी वाले आज सुप्रीम कोर्ट में भटक रहे हैं कि भैया बचा लो यार, इससे लटका के रखा है। वो आपके पिताजी या दादाजी के पेंशन के बारे में सोचेगा।
क्या बात कर रहे हो यार। ठीक है यार, वीडियो को शेयर करो लोगों से, है ना, और एटलीस्ट आप सबसे पहले तो खुद जागो, है ना, देश को, डेमोक्रेसी को ऊपर रखो, है ना। और जिस नेता को शायद आप मतलब धोखे में मत रहो यार, है ना, जस्ट बी स्मार्ट यार, जस्ट बी स्मार्ट, है ना। जो मैंने लॉजिक बताया simple, bad, very bad, dangerous, ये तीन चॉइसेस हैं पॉलिटिक्स में, तीन में से एक चूज़ कर लो, जैसा चूज़ करोगे वैसा रिजल्ट मिलेगा, वेरी सिंपल। एंटरटेनमेंट लग रहा है अभी, यही एंटरटेनमेंट आपके लिए ट्रेजेडी बन के आएगा, आ सकता है, है ना। क्योंकि हिस्ट्री देखें तो ऐसा कोई एक्सेप्शन नहीं है कि जहाँ पे ये चीज़ें ना हुई हों। लोग आ जाते हैं सड़क पे, बड़ी बुरी हालत होती है। ज़्यादा बोलूँगा, ज़्यादा बोलना ठीक नहीं है, फ़िलहाल मैं इतना ही बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत लोग मेरे चाहने बोल, <laughs> बोलते हैं कि ज़्यादा आप मत बोलो, ये टॉपिक ही अवॉइड करो, क्योंकि सही बात है ना, सही बात है। बड़े बड़ों को नहीं छोड़ रहे, देश की इमेज की चिंता नहीं कर रहे, तो एक आध दो को गायब करा दिया तो क्या फ़र्क पड़ता है ना। चीज़ें ऐसी हैं, लेकिन ठीक है यार, सब लोग चुप रहेंगे तो काम बनेगा नहीं। बहुत लोग बोल रहे हैं, मैं अकेला नहीं, बहुत लोग अपने जो नोन हैं अपने लाइफ को रिस्क पे रख के बोल रहे हैं, बोल रहे हैं। तो हम नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा यार, हम तो वेल एस्टेब्लिश्ड लोग हैं, अगर हम नहीं बोलेंगे तो जो गरीब आदमी है वो बोलेगा क्या, उसको तो पता ही नहीं है कि चल क्या रहा है। कम से कम हम जो पढ़े लिखे वो लोग हैं, हम ही तो बोलेंगे, हम भी चुप रह जाएंगे तो क्या बचेगा देश में। ठीक है यार, please apply your education, apply your knowledge, apply your common sense, है ना। ठीक है यार, देश को ऊपर रखो और लाइफ में ऐसा कोई काम मत करो कि बाद में रिग्रेट हो। चलो यार, बाय बाय। वीडियो शेयर ज़रूर कर देना अगर कोई ऐसे लोग हों जो अंधभक्ति में डूबे हुए हों, पता चलना चाहिए बात घर तक पहुंच चुकी है भाई। टीवी में नहीं दिखा रहा वो अलग बात है, और बात कर लेंगे लोग अपने घरों घर में ये सब के क्या सीन है, क्योंकि अभी एक जनवरी से बंद की है तो कुछ बैचेज में कर रहे होंगे पेंशन बंद, आगे और लोगों की करेंगे। जैसे जैसे अदानी डूबेगा, जैसे जैसे रिस्क बढ़े बढ़ेगा इनका, वैसे वैसे लोग भी इम्पैक्ट होंगे, है ना। चलो यार, बाय।